Hello everyone and once again welcome to W S Cube Tech programming channel. Guys मैं हूं भागीरथ गिरी और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप PHP की फाइल कैसे बनाओगे, कैसे PHP की फाइल लोड करोगे, किस तरीके से हम लोग उसके अंदर एक पहला स्ट्रिंग लिख कर देखेंगे कि किस तरीके से इसमें स्ट्रिंग लिखी जाती है, उसकी सिंटेक्स का एक छोटा सा ओवरव्यू लेंगे। तो गाइज पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो PHP की जो फाइल होती है वो आपके सर्वर पर चलती है। तो अगर आपने XAMPP सर्वर इंस्टॉल नहीं कर रखा है या फिर आपने कोई भी एक सर्वर इंस्टॉल नहीं कर रखा है तो आपको पहले सर्वर इंस्टॉल करना पड़ेगा। पिछले वीडियो में मैंने सर्वर इंस्टॉलेशन समझा रखा है, तो आप देख सकते हो किस तरह आप सर्वर इंस्टॉल कर सकते हो। क्योंकि PHP एक सर्वर साइड लैंग्वेज है तो नॉर्मल HTML की फाइल के जैसे वो ब्राउजर पर रन नहीं हो सकती है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, उसके लिए आपको उसको बनाना पड़ता है सर्वर के अंदर ही। तो गाइस सबसे पहले हम लोग चलते हैं सी ड्राइव के अंदर, जहां पर मैंने XAMPP रखा हुआ है और ये सी ड्राइव है, यहाँ पर आपके XAMPP है। और XAMPP के फोल्डर में आने के बाद आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि जितने भी आपके प्रोजेक्ट्स होंगे, जितनी भी आपकी वेबसाइट्स बनेगी, सारी की सारी कहाँ स्टोर होगी, htdocs नाम के फोल्डर के अंदर स्टोर होगी। अगर आप htdocs से कुछ भी बाहर रखते हो तो वो कभी भी आपकी सर्वर पे लोड नहीं हो पाएगा। तो आपको कहाँ बनाना है, htdocs नाम के फोल्डर के अंदर। इसके अंदर भी आप अपना एक फोल्डर बनाओगे। जैसे मैं पहला फोल्डर बना रहा हूँ तो मैं इसको नाम दे देता हूँ फर्स्ट, और फर्स्ट के अंदर मैं अपना एक पहला पेज बनाऊंगा। अब दो चीजें आपको ध्यान रखनी है। सबसे पहली क्या, htdocs के अंदर आपको क्या करना है, अपना प्रोजेक्ट रखना है, ये अपना प्रोजेक्ट यानी अपनी वेबसाइट रखनी है, उसका एक फोल्डर बनाना है। देन आपको क्या करना है, उस प्रोजेक्ट के अंदर आपको जो फाइल बनानी है उस फाइल का नाम जो आप चाहते हो कि सबसे पहले लोड हो, सबसे पहले कॉल हो, उस फाइल का नाम हमेशा इंडेक्स होना चाहिए। तो मैं यहाँ से एक न्यू फाइल पे चलता हूँ और इसको लिखता हूँ इंडेक्स और इंडेक्स डॉट PHP, क्योंकि एक मेरी PHP की फाइल है तो ये हो गई मेरी इंडेक्स डॉट PHP। तो गाइज ये दूसरी चीज आपको जो ध्यान रखनी है वो है कि सबसे पहली फाइल जो भी आप लोड करवाना चाहते हो that should be index dot PHP। अगर इंडेक्स डॉट PHP से कोई भी और फाइल होती है तो वो लोड नहीं करता है, फिर वो आपके सामने एक लिस्ट खोल देगा और ऑप्शन पूछेगा कि कौन सी फाइल लोड करनी है। तो सबसे पहली फाइल कौन सी होनी चाहिए, इंडेक्स डॉट PHP। अब इसको मैं ओपन कर लेता हूँ यहाँ से मेरे टेक्स्ट एडिटर पर, और टेक्स्ट एडिटर पर मैं क्या करूंगा, इसमें लिखूंगा मैं अपना PHP का कोड। तो PHP का कोड लिखने के लिए आप क्या करोगे, PHP का कोड लिखने के लिए सबसे पहले आप बनाओगे PHP का ब्लॉक। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, सबसे पहले आप ब्रैकेट लगाओगे, कौन सा ब्रैकेट, एंगुलर ब्रैकेट, एक एंगुलर ब्रैकेट, फिर क्वेश्चन मार्क, फिर आप लिखोगे PHP, देन आप एंगुलर ब्रैकेट क्लोज करने से पहले फिर से क्वेश्चन मार्क और एंगुलर ब्रैकेट। तो गाइस ये मेरा सिंटैक्स है PHP का ब्लॉक बनाने के लिए। आप देख सकते हो सबसे पहले क्या है, सबसे पहले आएगा आपका एक angular bracket, then question mark, then PHP, then question mark और फिर से एक एंगुलर ब्रैकेट। तो ये हमारा पूरा का पूरा सिंटैक्स है, ये हमारा ब्लॉक है PHP का। जो भी PHP के काम आपको करने हैं वो सारे के सारे इस ब्लॉक में रहने चाहिए। इस ब्लॉक के अलावा कहीं भी नहीं रह सकते, वो सारे कहाँ रहने चाहिए, इस ब्लॉक के अंदर रहने चाहिए। इस ब्लॉक के बाहर अगर आप कुछ भी कोड लिखते हो तो वो एज ए HTML consider किया जाएगा और वो as a plain plain text वहां पर आपके ब्राउजर पे दिखेगा। अब जब मैं बात करता हूं कि सबसे पहली बार मुझे स्ट्रिंग कुछ लिखनी है, तो स्ट्रिंग लिखने के लिए हम लोग यूज करते हैं इको का।
इको के इको का यूज करके ना सिर्फ स्ट्रिंग बल्कि आप वेरिएबल नंबर कुछ भी आप प्रिंट करवा सकते हो। फर्दर वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा। तो इको क्या करता है, इको आपको ब्राउजर पे कुछ डिस्प्ले करवाने के लिए हेल्प करता है। तो इको क्या करेगा, यहाँ पर ब्राउजर पे कुछ डिस्प्ले करवाएगा। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ हेलो वर्ल्ड, और सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, इको हेलो वर्ल्ड। तो इको, फिर आपने डबल कोट्स के अंदर हेलो वर्ल्ड लिखा है, तो ये क्या करेगा, आपको ब्राउजर पे दिखेगा। अब ब्राउजर पे कैसे दिखेगा, ये फाइल सीधा तो ब्राउजर पे लोड नहीं हो सकती, तो आपको ब्राउजर ओपन करने से पहले आपको जैम्प सर्वर ओपन करना है। जैम्प सर्वर कहाँ से मिलेगा ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ये आपका एच टी डॉक्स का जो फोल्डर है उससे बाहर आना है आपको। यहाँ पर है जैम्प हाइफन कंट्रोलर, और जैम्प हाइफन कंट्रोल पे आप क्लिक करोगे तो ये आपके सामने ओपन हो जाएगा। और इसमें आपको अपाचे सर्वर पे, जैसे यहाँ पर अभी मेरे स्टॉप लिखा हुआ है, सबसे पहले क्या आएगा, स्टार्ट लिखा हुआ आएगा, तो आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है। अपाचे सर्वर स्टार्ट हो चुका है, माइस्क्यूएल सर्वर भी स्टार्ट कर लेना है, क्योंकि बाद में हम लोग जब डेटाबेस कनेक्शन करेंगे तब यूज करेंगे। अभी फिलहाल जस्ट मैं आपको स्टार्ट करना समझा रहा हूँ। ये स्टार्ट कर लिया दोनों को आपने, और स्टार्ट करने के बाद आपको ब्राउजर पे जाना है अपने, और ब्राउजर पे जाके पहले चेक करोगे कि क्या हमारा सर्वर स्टार्ट हुआ कि नहीं। तो आपको जस्ट लिखना है लोकल और लोकल होस्ट, और लोकल होस्ट लिखने के बाद आप एंटर प्रेस करोगे तो अगर आपका सर्वर स्टार्ट हो गया तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा। और जैसे ही आपका इंटरफेस खुल जाता है, ये डैशबोर्ड हटा दो और यहाँ पर उस फोल्डर का नाम लिखो जो फोल्डर आपने बनाया था एज अ प्रोजेक्ट। ये आ जाएगा फर्स्ट, और ये मेरा क्या है, प्रोजेक्ट का नाम है, तो प्रोजेक्ट का नाम फर्स्ट, और एंटर प्रेस किया और आप देख सकते हो यहाँ लिखा हुआ है हेलो वर्ल्ड। ये कैसे ओपन हुआ, ये ओपन हुआ है एच टी डॉक्स के अंदर गया, फिर फर्स्ट को ढूंढा और फर्स्ट के अंदर सबसे पहली कौन सी फाइल ढूंढता है, इंडेक्स। तो गाइस अगर मैं अभी इंडेक्स हटा देता हूँ और इंडेक्स को हटा के मैं कर देता हूँ अबाउट डॉट PHP, और अगर हम यहाँ से फिर से रिफ्रेश करेंगे तो अब आप देख सकते हो यहाँ पर पूरा डायरेक्टरी स्ट्रक्चर खुल चुका है, और यहाँ पर आप अबाउट पर क्लिक करोगे तो ये अबाउट वाली फाइल लोड हो जाएगी। बट अगर आप चाहते हो कि सबसे पहले आपका यूजर तो ऐसे चूज करेगा नहीं, तो सबसे पहली फाइल हमेशा कौन सी होनी चाहिए, इंडेक्स डॉट PHP ही होनी चाहिए। और आप रिफ्रेश करोगे तो ये इंडेक्स डॉट PHP के जो ऊपर जो भी लिखा होगा वो आपके सामने यहाँ पर विजिबल हो जाएगा। तो यहाँ तक समझ में आ गया गाइस आपको कि इको क्या करता है, कुछ स्ट्रिंग प्रिंट करवाता है। कहाँ पर प्रिंट करवाता है, आपके ब्राउजर के ऊपर। सो आई होप गाइज आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आपको एक PHP की फाइल बनानी है। एच टी डॉक्स के अंदर आपको एक प्रोजेक्ट बनाना है, फिर उसके अंदर आपके इंडेक्स डॉट PHP होनी चाहिए, और उसमें आप कैसे स्ट्रिंग लिखकर कैसे ब्राउजर पे लिखवा सकते हो, ब्राउजर पे प्रिंट करवा सकते हो, ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। That's it for this video, thank you so much for watching.